बात Australia study visa की करें तो बहुत स्टूडेंट्स थोड़ा फील कर रहे हैं कि Australia हर दिन के साथ थोड़ा स्ट्रिक्ट होता जा रहा है, जिस तरह के अपडेट्स होने की न्यूज़ आ रही है उसको लेकर भी स्टूडेंट्स के मन में थोड़ा डर है। लेकिन इस सब के बावजूद एक अच्छी गुड न्यूज़ आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। अगर आपने BED की हुई है, अगर आपने NTT या ETT किया हुआ है तो आप Australia जा सकते हैं, वो भी without IELTS। आप सोचेंगे ये कौन सी कैटेगरी है जिसमें हम अप्लाई करें without IELTS और वो भी हम Australia का visa ले सकते हैं। तो इसी पर पूरी जानकारी रहेगी आज की वीडियो में। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं हरजोत कौर और इस खास प्रोसेस के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे Navigators Overseas से visa expert Mrs Veena Goyal ma'am हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है मैम, नमस्कार।
नमस्कार।
तो मैम, जैसे कि हर बार हम हर तरह का अपडेट तो ज़रूर स्टूडेंट्स के साथ शेयर करते हैं, तो मैं ज़रूर चाहूँगी ये ख़ास जो कि मैंने वीडियो शुरू होने से पहले आपने ये ख़ास बात बताई कि किसी ने BED की हुई है, NTT की है या ETT की है तो वो Australia का स्टडी visa ले सकते हैं without IELTS। आखिर ये कौन सी अलग कैटेगरी है जिसमें अप्लाई कर कर without IELTS visa लिया जा सकता है?
मैं आपको करेक्ट करूंगी, इसमें टीचर्स के साथ हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट वाले भी हैं।
जी। जी।
ये कैटेगरी इंटर्नशिप visa की।
हम्म।
इंटर्नशिप में स्टूडेंट जो एज होनी चाहिए 18 टू 30 इयर्स और उसने अभी ग्रेजुएशन कंप्लीट की है या कोई अच्छा डिप्लोमा कंप्लीट की है, that should be government recognise, चाहे वो हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट हो। तो उसके बाद वन ईयर उनकी इंटर्नशिप जो लगती है यहाँ होटल्स में वो कंप्लीट होनी चाहिए और they can apply for this visa. अब उसके बाद टीचर्स जिन्होंने BEd, NTT, ETT, जिसमें कि पर्टिकुलर universities हैं, जैसे फॉर एग्जांपल पंजाब में पंजाब university, Guru Nanak Dev university, Jammu university, Ropar में एक ETT वाला कौन सा एक इंस्टीट्यूट है वो चलेगा। तो हर स्टेट की एक एक दो दो university हैं जो कि उसमें पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट हैं। ये इसमें जब स्टूडेंट पढ़ के निकलता है तो ये नहीं कि उसका चार साल का एक्सपीरियंस हो, ये इंटर्नशिप visa है। मीन्स स्टूडेंट ने पढ़ा और मैक्सिमम वन ईयर या सिक्स मंथ काम किया और उसके बाद वो इंटर्नशिप के लिए वहाँ पे जा सकते हैं। और इंटर्नशिप ये पेड इंटर्नशिप होती है, उसके थ्रू वो जा सकते हैं, इसमें IELTS नहीं चाहिए। लेकिन एम्प्लॉयर के साथ मान लीजिए स्कूल है या हॉस्पिटैलिटी मैनेजमेंट के होटल्स हैं तो उनके साथ इंटरव्यू होता है। That means आई आपकी इंग्लिश स्पीकिंग ठीक होनी चाहिए, सिक्स बैंड जितना आपका कम्युनिकेशन का लेवल होना चाहिए। मैं बार बार कह रही हूँ, we don't need IELTS, IELTS नहीं चाहिए, लेकिन आपकी जो स्पीकिंग है, कम्युनिकेशन स्किल है, वो अच्छे होने चाहिए।
तो आपका जो है, हमें IELTS नहीं चाहिए, टाइम सेव कर रहा है, लेकिन एज जो है एटीन टू थर्टी होनी चाहिए, थर्टी से ऊपर हम नहीं अप्लाई कर सकते। और आप फ्रेश पास आउट होने चाहिए, जैसे BED अभी आपने किया है या होटल मैनेजमेंट का डिप्लोमा आपने विद इन वन ईयर या BED within one year किया है, एक साल पहले किया है और छः महीने या वन ईयर का आपका एक्सपीरियंस है, तो आपको इस प्रोग्राम के लिए एलिजिबल करता है इंटर्नशिप visa के लिए। ठीक है, तो ये एटीन मंथ्स का मिनिमम visa लगता है और इसमें ये पेड इंटर्नशिप है। तो इसके जो हाँ जो बच्चों ने फंड्स दिखाने हैं वो ऑलमोस्ट सिक्स लाख के अराउंड इनके अपने अकाउंट में, बच्चे के अपने अकाउंट में होना चाहिए। तो जब वो जाने की तैयारी करते हैं, मीन्स आज इंक्वायरी जनरेट हुई है उनकी और ये एलिजिबल है, तो उसी टाइम इनको ये फंड्स अपने अकाउंट में डाल लेने शो करने के लिए। जो प्रोसेसिंग टाइम होता है, ये एम्प्लॉयर इंटरव्यू लेता है, सिलेक्शन होती है और उसके बाद नॉमिनेशन आती है, फिर visa फाइल होती है। तो तीन से चार महीने तक का इनका मैक्सिमम टाइम होता है। एक आधा महीना इधर उधर हो सकता है क्योंकि सिलेक्शन में कई बार थोड़ा सा, और अगर स्टूडेंट बहुत अच्छा, बहुत जल्दी सिलेक्शन हो गई तो उससे मतलब visa रिजल्ट भी बहुत जल्दी आएंगे इनके, क्योंकि एम्प्लॉयर का अगर नॉमिनेशन मिल गई है तो फिर तो नेचुरल है, इनका बहुत जल्दी हो जाता है। तो this is very beautiful program for the internship visa, for the जो एज मैंने क्राइटेरिया आपको बताया। हाँ, प्लेसमेंट के अगर आप पूछें तो प्लेसमेंट कहीं भी हो सकती है, क्वींसलैंड में हो सकती है, ब्रिस्बेन साइड में, आपकी मेलबर्न में हो सकती है, सिडनी में हो सकती है। तो ज़्यादातर ये तीन एरियाज़ हैं जिनमें प्लेसमेंट होती है इंटर्नशिप visa में। And it's something which you can say कि जिसमें visa अगर आपकी सिलेक्शन आ जा हो जाती है और आपका सारा कुछ बिल्कुल सही है, डॉक्यूमेंट कोई फेक नहीं होना चाहिए। फेक तो क्योंकि क्वालिफिकेशन आपकी पूरा जो हमने universities बताई है वहाँ से होनी चाहिए एंड कोई एक्सपीरियंस आपका फेक नहीं होना चाहिए, तो आपका visa इसमें ऑलमोस्ट आना ही आना है।
जी, तो मैम ने बहुत बढ़िया ढंग से पूरी जानकारी जो है स्टेप बाय स्टेप आपको दी है। तो इस कैटेगरी में जो भी आते हैं तो आप समझ सकते हैं आपके लिए Australia का visa लेना वाकई without IELTS आप ऐसे प्रोसेस कर सकते हैं पूरा, और टाइमली इस visa के लिए अप्लाई कीजिए। और अगर और जानकारी चाहिए कि क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन की आपकी प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली रिक्वायरमेंट है तो आप Navigators Overseas के ऑफिस विजिट ज़रूर कीजिए। जो नंबर डिस्प्ले इस पर कॉल करके भी आप और जानकारी ज़रूर ले सकते हैं ताकि टाइमली आप अपना प्रोसेस शुरू कर सकें। मैम आपका बहुत बहुत thanks कि आप आज ने आप आज बहुत ख़ास तौर पर इस कैटेगरी वाले लोग जो कि हम B Ed, N T T, E T T वाले सबकी बात कर रहे हैं, तो हर कोई चाहता है आज के टाइम में हम देखें Australia के visa को लेकर बहुत ही ज़्यादा क्रेज़ हमें देखा जाता है कि हम किसी भी तरह से कोई भी कैटेगरी हो हम Australia का visa जो है लगाना चाहते हैं। तो आ, मैं उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो में ये सारी बातें आपके लिए बहुत ही खास रहने वाली हैं। आगे भी हम इसी तरह से और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेकर आते रहेंगे। फिलहाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त। Thank you so much.
Thank you.